कुछ लोग चपल की तरह होते हैं, साथ भी चलते हैं और पीछे से कीछड भी उचालते हैं इसलिए अगर हमेशा खुश रहना चाहते हो तो रिष्टा तो सबसे रखो पर उमीद किसी से नहीं हमेशा सुकून से रहना चाहते हो तो किसी की बातों को लगाना दिल से नहीं कभी कभी हम किसी के लिए उतने जरूरी होते ही नहीं जितना हम सोच लेते हैं जब भी कोई पीट पीछे कुछ बोले तो ये बात याद रखना पीट पीछे वो बोलता है जो हमसे पीछे होता है जब भी कोई तुम्हारी किसी काम में टांग खीचे तो ये याद रखना कि टांग वो खीचता है जो हमसे नीचे रहता है दुनिया आगर आपका विरोध करे तो डरना मत क्योंकि जिस पेड़ पर फल लगते हैं दुनिया उसी पर पत्थर फैकती है हम सोचते थे कि जिन्दगी बदलने में बहुत समय लगेगा पर क्या पता था कि बदलता हुआ ये समय जिन्दगी को बदल कर रखतेगा किसी ने क्या खूब कहा है लंबा धागा और लंबी जुबान हमेशा उलत जाते हैं इसलिए धागे को लपेट कर रखें और जबान को समेट कर जिन्दगी का एक सीधा सा गणित रखो जहां कदर नहीं वहां जाना नहीं जो पच्चता नहीं वह खाना नहीं जो सच बोलने प जब तक काम के हैं तभी तक लोग आपको पहचानेंगे क्योंकि याद रखना अकसर दिया जलाने के बाद माचिस की तीली को हर कोई फेक देता है कोई खोशियों की चाह में रोया तो कोई दुखों की पनाह में रोया अजीब सिलसला है ये जिन्दगी का कोई भरोसे के लि हमें इंसान को हर चीज मिल जाती है सिर्फ अपनी गलती नहीं मिलती मनश्य के लिए बुरी संगत उस कोईले के समान है जो गरम हो तो हाथ जला देता है और धंडा हो तो हाथों को काला कर देता है लोग बड़े आराम से रिष्टों को तोड़ देते हैं दिलों को तोड़ वो ये नहीं समझते के मिट्टी का मटका और परिवार की कीमत सिर्फ बनाने वाले को ही पता होती है तोड़ने वाले को नहीं वीडियो के अंत में बस इतना कहना चाहूंगा जिंदिगी में अगर सफल होना है तो ये याद रखना तुमें काम उसी नसीहत पर करना है जो त हमें उन परिस्तितियों से ठीक तरह से निपटना नहीं आता इसलिए हमेशा खुश रहें मुस्कुराते रहें क्योंकि आप भी नहीं जानते कि आपकी ये जिंदगी कितनी बागी है और हमेशा अपने जीवन में आगे बढ़ते रहें क्योंकि कमजोर तो तब रुकते हैं जब वो जीट जाते हैं अगर इस वीडियो में कहें कि बातों ने आपके दिल को छुगा है तो इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर करके हमारे जानते हैं आपके जानते हैं